Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, वेटनरी के first round का रिजल्ट आ चुका है और ayush के second round का रिजल्ट आ चुका है। यानी कि वेटनरी के वीसीआई द्वारा 15% all india quota के लिए जो counseling करवाई जा रही है BVSc and AH course के लिए, उसके लिए first round का रिजल्ट आ चुका है। और ayush के लिए BMS, BHMS, BUMS, BSMS के लिए डबल ए ट्रिपल सी द्वारा जो 15% कोटा के लिए counseling करवाई जा रही है all india quota के लिए, तो उसके second round का रिजल्ट आ चुका है। मैं आपको दोनों के रिजल्ट का कैटेगरी वाइज cutoff बताऊंगा, यानी वेटनरी की भी cutoff बताऊंगा और ayush की भी cutoff बताऊंगा। तो सबसे पहले हम वेटनरी के first round की cutoff देख लेते हैं। Cutoff नॉर्मल रही है, इतनी ज़्यादा हाई भी नहीं रही है तो इतनी ज़्यादा लो भी नहीं रही है। तो एक बार हम first round की cutoff देख लेते हैं वेटनरी की। तो ओपन कैटेगरी में 522 मार्क्स पर गदक कर्नाटका का कॉलेज मिला है। private कॉलेज की कंडीशन में 495 पर महात्मा ज्योतिबा फुले चोमू का कॉलेज मिला है। ये यूआर कैटेगरी की cutoff है। यूआर पीडब्ल्यूडी में 364 मार्क्स पर तिरुपति का कॉलेज मिला है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में government की कंडीशन में 510 मार्क्स पर आइजोल का कॉलेज मिला है। ये पहले ऑल इंडिया रैंक दिखाई गई है और फिर मार्क्स दिखाए गए हैं यहाँ पर। अब ईडब्ल्यूएस में ही private कॉलेज 467 पर खालसा वेटनरी कॉलेज मिला है। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 515 पर वेटनरी कॉलेज आइजोल मिजोरम का मिला है और private की कंडीशन में 484 मार्क्स पर महात्मा ज्योतिबा फुले चोमू का कॉलेज मिला है। ओबीसी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी को बेंगलोर का कॉलेज मिला है 385 मार्क्स पे। एससी कैटेगरी को 415 मार्क्स पर आइजोल government वेटनरी कॉलेज मिला है, जबकि private veterinary college 411 marks पर खालसा वेटनरी कॉलेज एससी कैटेगरी के कैंडिडेट को मिला है। अब एससी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की बात करें तो 280 पर शिवमोगा कर्नाटका का मिला है और एसटी कैटेगरी में 389 पर सरदार कुशीनगर गुजरात का वेटनरी कॉलेज मिला है। 391 पर आइजोल का वेटनरी कॉलेज मिला है, private college sorry Aravalli private college मिला है एसटी कैटेगरी को 391 मार्क्स पर राजस्थान का। तो ये all india quota 15% वेटनरी course के लिए ये cutoff है first round की। Cutoff नॉर्मल रही है, नहीं ज़्यादा हाई रही है और नहीं ही ज़्यादा लो रही है, लेकिन ayush की cutoff हाई रही है।
ayush के second round की cutoff काफ़ी ज़्यादा रही है। तो आइए एक बार ayush के राउंड्स की cutoff भी देख लेते हैं हम second round की। तो सबसे पहले ऑल इंडिया government कोटा की बात करें बीएमएस course के लिए तो जनरल कैटेगरी 537, ईडब्ल्यूएस 536, ओबीसी 534, एससी 422 और एसटी 357 marks all India government quota BMS के लिए रहा है। अब all India government aided quota, aided और government में ज़्यादा फर्क नहीं है। एडेड की जो कॉलेजें हैं government के अंडरटेकन हैं वो fees में भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है, थोड़ी बहुत fees ज़्यादा है और इसके बाद स्टडी में भी कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है इसमें। तो एक बार government एडेड कॉलेज की बात कर लें बीएमएस course के लिए तो जनरल कैटेगरी 529, EWS 527, OBC 525, SC 416 और एसटी 344 cutoff रही है बीएमएस के लिए government एडेड कोटा के लिए ayush की second round की। अब बात करें हम bhms जो होम्योपैथिक course है उसके लिए, तो government कोटा की 457 cutoff रही है जनरल कैटेगरी की, 443 ईडब्ल्यूएस की, ओबीसी की रही है 450 और एससी की रही है 360 और एसटी की 392 cutoff रही है bhms government कोटा के लिए। अभी bhms एडेड कोटा की बात करें तो 460 जनरल कैटेगरी, 427 ईडब्ल्यूएस, 444 ओबीसी, 360 एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी 308 मार्क्स cutoff रही है bhms all India aided quota. अब BHU bms की बात कर लें तो BHU 609 जनरल कैटेगरी, 607 ईडब्ल्यूएस, ओबीसी 608, एससी 474 और एसटी 439 cutoff रही है bams course के लिए BHU इंस्टीट्यूट की। अब एनआईए जयपुर की बात करें तो bms course के लिए 608 जनरल कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस 605, ओबीसी 608, एससी 479 और एसटी 448 cutoff रही है ayush second round के लिए। तो ये मैंने आपको कैटेगरी वाइज cutoff बता दी है दोनों कोर्सेज के लिए। बीवीएससी एंड एएच जो वेटनरी course है 15% वीसीआई counseling करवाता है और AYUSH double A triple C B M S, B H M S, B M S और bsms course के लिए ये मैंने cutoff आपको कैटेगरी वाइज बता दी है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।